हेलो दोस्तो नमस्कार, होमीपेथिक टेच पर आपका स्वागत है दोस्तो मैं तो बहुत अच्छा हूँ, उमीद करता हूँ कि आप लोग भी बहुत अच्छे होंगे दोस्तो आज हम जिस मेडिसीन के बारें बात करने वाले हैं, उस मेडिसीन का नाम है दोस्तो आज हम लोग इस medicine के बारे हम पूरी जानकारी लेंगे लेकिन उससे पहले दोस्तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल एकन को दबाना ना भूले क्योंकि आगे आने वाला अपडेट्स आपको मिलते रहे तो दोस्तो आप वीडियो के पूरा देखते रहिए आपको इस medicine के बारे हम पूरी जानकारी मिल जाएगी दोस्तो आज हम जिस मेडिसिन के बारे में यानि कि जिस दवा के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है Blumia Orderata Q दोस्तो इस मेडिसिन के बारे में यह कहा गया है कि डॉक्टर एनेम चौधरी M.D. ने अपने सिस्यों के साथ इस दवा की अंसिक परिछा की थी खुनी बावसीर में जब सलफर, नक्स भूमिका, एलोज, इरीजियन और हेमा मेलिस सुनिवारचित होने पर भी बिफल हो जाते हैं तब ब्लूमिया कीव से आसतीत सफलता मिलती है रोज पाच बूंद की मातरा में तीन बार देना चाहिए इसी के साथ साथ रक्त मासय और रक्त तिसार में एटिस्टा रेडिक्स इपिक काक के सदस सलक्षन रहने पर भी निसफल हो जाने पर ब्लूमा क्यू अश्चर जनक लाव दिखाती है गर्व पातिया गर्व सराव या उसके बाद जरायों के जोप के साथ रक्त सराव होने पर अन्य दवाव के बिफल होने पर इस दवा से असतीत सफलता मिलती है उमीद करता हूँ दोस्तों आप ये वीडियो अच्छे से और ध्यान से देखे होंगे यानि कि आपको इस मेडिसिन के बारे हैं पूरी जनकारी मिल गई होगी और उसका लिएं डिसक्रिप्शन में दे रखा है'S आप महां से सकते हैं और रही बात इस दवा को कैसे खाया जाया तो वह भी आपको दिसक्रिफ्शन में मिल जाएगा उम्रीद करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक जरूरी किजेगा और इस वीडियो को सेयर करना ना भूले क्योंकि जितने लोगों को पाज जाएगा उतने लोग झाल झाल झाल